नमस्कार, quick news कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे iit madras ने लॉन्च किया पंच द प्लास्टिक ड्राइव। विश्व धारणता दिवस के मौके पर भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास ने पंच द प्लास्टिक अभियान शुरू किया है। ये गीले और सूखे कचरे के निपटान के लिए उपयोगकर्ता के अनुकूल योजनाबद्ध पहलों में से एक है। संस्थान ने सूखे और साफ प्लास्टिक जैसे गैर पुनर्नवीनीकरण खाद्य पैकेजिंग सामग्री को इकट्ठा करने और pyrolysis के माध्यम से उन्हें रिसाइकल करने के लिए ये पहल शुरू की है। इसका उद्देश्य परिसर के निवासियों के बीच कचरे को अलग करने, पानी और ऊर्जा के उपयोग को कम करने के लिए जागरूकता पैदा करना है। दरअसल संस्थान को कम कार्बन फुटप्रिंट और कम वाटर फुटप्रिंट के साथ एक शून्य अपशिष्ट परिसर बनाना है और इसके लिए परिसर में प्रत्येक व्यक्ति को प्रशासन के प्रयास को मजबूत करने के लिए अपना योगदान देने के लिए प्रोत्साहित करना है। इसके दायरे में छात्रावास, शैक्षणिक क्षेत्र, आवासीय क्षेत्र, पूजा स्थल, दुकानें और स्कूल सभी आएंगे। इसे सफल बनाने के लिए संस्थान के छात्रों ने pyrolysis के लिए स्वच्छ और सूखी प्लास्टिक पैकेजिंग सामग्री एकत्र करने के उद्देश्य से एक साधारण हुक डिवाइस के दो मॉडल तैयार किए हैं। गीले और सूखे कचरे के निपटान के लिए उपयोगकर्ताओं के अनुकूल बंदर प्रूफ डस्टबिन मॉडल विकसित करने के लिए एक hackathon की भी योजना बनाई गई है। इसके अलावा कार्बन जीरो चैलेंज 2022 द्वारा प्रायोजित प्रोटोटाइप को विकसित करने और परीक्षण करने के लिए सर्वोत्तम डिजाइन को धनराशि भी मुहैया कराई जाएगी। इस ड्राइव के हिस्से के रूप में परिसर के निवासियों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए आवासीय, शैक्षणिक और छात्रावास क्षेत्र के स्थायी चैंपियन, विक्रेताओं और सेवा प्रदाताओं के बीच एक प्रतियोगिता भी प्रस्तावित की जाएगी। इसके अंतर्गत प्रतिभागियों को पानी, ऊर्जा, अपशिष्ट और स्वच्छता ऑडिट के आधार पर रैंक किया जाएगा। अगर pyrolysis की बात करें तो एक निष्क्रिय वातावरण में ऊंचे तापमान पर अपशिष्ट के थर्मल अपघटन की एक प्रक्रिया है जिसमें रासायनिक संरचना का परिवर्तन होता है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अनुसार भारत में लगभग 34.7 लाख टन प्रतिवर्ष प्लास्टिक कचरा उत्पन्न किया जाता है, जिसमें से केवल 50% ही रिसाइकल हो पाता है। आपको बता दें, भारत ने 1 जुलाई 2022 से पूरे देश में सिंगल यूज प्लास्टिक वस्तुओं के निर्माण, आयात, स्टॉकिंग, वितरण, बिक्री और उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है।